प्यारे दोस्तों क्या हाल हैं सब आपके मुझे पूरी उमीद है कि आप सब खेरेस से होंगे और मैं हूँ आपका होस्ट हुमाईयो अजीज एडवोगेट हाइक लाहा और सी एस पी एमसें पीसे जुडिशल कोचिंग पाकिस्तान दोस्तों आज रोल नंबर 21 से लेकर रोल नंबर 30 तक आपकी खिद्मत में पेश करूंगा रोबर्ट ग्रीन की किताब 48 Rules of Power का जो सिल्सला मैंने शुरू किया हुआ एक से लेकर 20 तक दोस्तों जो रोल नंबर आपकी खिद्मत में पेश कर चुका हूं आप पिछले लक्षर मेरे इसी हमायोज एड़ूटेन्मेंट टीवी पर देख सकते हैं सो आज 21 से लेकर 30 तक दोस्तों हमने रोल कवर करने हैं मेरी कुश ही होगी कि इन रोल्स का आपको लिटरल मिनिंग और इंग्लिश में भी हो सकते तो ट्रांसलेशन आपके साथ शेयर करूंगा और जो बखी एक्स्प्रेंशन है वो आप दोस्तों के मैंने छोड़नी है क्यूंकि ये सब्जेक्टिव हैं चीजे होते हैं हर दोस्त ने अपने इंटलेक्ट और ऑपने जो पर्सपेक्टिव के हवाले से ईभी एक्सप्लेन करना होता है तो दोस्तो लेक्चर शुरू करने से पहले आपसे हमबर रिक्वेस्ट है कि जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नहीं आने वाले वीडियो उनको बहसाने मिल सके तो दोस्तो स्टार्ट करते हैं रूल नंबर 21st 21 रूल नंबर तो इसकी जरा लेंग्वई सुनिये रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि अपने शिकार के सामने अपने आपको बेवकूफ जाहिर करो तो इसमें कोई हरज नहीं तो जब आपका शिकार ये देखेगा तो बेवकूफ जाहिर को जाएगा तब आपके पास सुनहरी मौका है कि आप उसे शिकार कर डाले जी दोस्तो एक बार फिर मुलादा फरमाईए अपने शिकार के सामने अपने आपको बेवकूफ जाहिर करो इसमें कोई हरज नहीं तो इंगलिश में इसकी ट्रांसलेशन कुछ इस तरह से हो सकती है इस स्नेक इंदी ग्रास इस स्नेक इंदी ग्रास छुपा दुश्मन या आस्तीन का साम जी दोस्तो रूल नुम्बर 21 की जो एक्सपैनेशन है इसमें हलका फुलका अगर मैं कुछ और एड करना चाहूं तो डॉंट गुवेशन तो यूर एनिमी डॉन ओट कन्वेशन तो यूर एनिमी आलवेश एक्ट सीक्रेटली जी दोस्तो रूल नुम्बर 22 कुछ इस तरह है ट्रांसफॉर यूर वीकनेश इंटु पावर अपनी कमजोर्यों को अपनी ताकत में बदलो जी दोस्तों अपनी कम जोर्यों को अपनी ताकत में बदलो दोस्तों यह एक मुसलमा हकीकत है कि जो लोग वक्त के साथ कदम बाकदम नहीं चलते वक्त उन्हें बड़ी तेरी से रोन देता है और वो अपनी जिन्दगी की मंदल में पिछे रह जाते हैं और वही लोग कामयाब होते हैं जो लम्हा और है मजूद यानि कि पाऊर आफ नाओं को जानते हैं खाल की जो ताकत है और आज की जो एicaçãoियत को जानते हैं सिर्फ वोही लोग कामयाबो कामरान होते हैं जी सिदोस्तों आगे है रूल नुंबर 23 रूल नुमर 23 में व रॉबर्ट गरेंड है कि एक वक्त में सिर्फ ए supreme excellence जी दोस्तों अगर मैं एक उर्दू का महावरा इसके साथ correlate करने की कोशिश करूँ तो वो इस तरह का होगा कि एक इंसान जो दो कश्टियों में सवार होता वो कभी भी मंदले मक्सूद पर नहीं पहुंच सकता एक इंसान जो दो कश्टियों में सवार होता है कभी भी मंदले मक्सूद पर नहीं पहुंच सकता या इससे इस तरह कह सकते हैं कि जो लोग एक वक्त में एक से ज्यादा काम करते हैं उनके काम में ना मियार आता है और ना ही उतनी उंदगी आती है वो काम कर तो लेते हैं लेकिन उनके काम में जो निखार है या हम कह सकते हैं perfection वो बिलकुल नहीं आ सकती rule number 24 है दोस्तो play the perfect courtier play the perfect courtier प्यारे दोस्तो इसका मतलब यह है कि जैसे प्राने वक्तों में आपको पता है बाश्या सलामत हुआ करते थे और बाश्या सलामत जो है वो absolute ruler हुआ करते थे वो ही law maker थे वो ही law executor थे और वो ही law adjudicated थे यानि के कानून बनाना भी उनीका काम था उस पे अमल दरामत कराना भी उनीका काम था और जगडे की सूरत में बिहत्रीन जैसक से आला और और जजज भी वही बाश्या हुआ करता था सो रॉबर्ट ग्रीन कहता है के play the perfect court year सो ऐसे वक्त में जो बाश्या सलामत के खुशामदी टोला हुआ करता था जो लोग बाश्या की हर वक्त खुशामद और हर वक्त बाश्या की जो शान और अग्मत के गुन गया करते थे सिर्फ वही बाश्या के मंदूरे नजर हुआ करते थे आप देख लिए अकबर दी ग्रेट के नौर अतन फिर ग्यासत दिन तोलक है उसके जो फेवरेट courtiers है फिर आप हदरत अमीर खुसरों के देख लीजिए ये मैं आप पे छो जोड़ताओं के वो क्या खुशांदी टोला था या नहीं था यहां सिर्फ आपकी तोजो दिलाना है कि जो लोग बाश्या सलामत के बिलकुल पास बैठके बाश्या की जो अजमत और शान के बुन गया करते थे सिर्फ वही लोग बाश्या के कहर और बाश्या के गजब से रहते थे और उनी ही को जीने का हग था लहादा रॉबर्ट ग्रीन इस रूल 24 में हमें ये बात करने ही करना चाह रहा है प्ले दी परफेक्ट कोरियर कोटियर अपने आपको ऐसे एक खुशामती जो दर्बारी के तौर पेश करो कि आप जो बाश्या के फेवरिट बन जाओ और बाश्या जो है वो आपकी जानों माल की इफाज़त करें आगे रूल नबर 25 है दोस्तों रूल नबर 25 सुनिए का जरा रूल नबर 25 में रॉबर्ट ने सिरे से तामीर करो दोस्तों अगर मैं इसकी एग्जामपल इस तरह दूँ कि जो शाहीन या शहबाद है वो हर 30 से 35 साल के उमर के बाद उस पे जो गुर्बत और नकाहत के असार नमदार होना शुरू हो जाते हैं तो इन वक्तों में क्या करता है क्या वो अपने आपको ह चौच तोड़के नहीं चौच चालिस दिन इंतजार करके नहीं पर और नहीं चौच आने के इंतजार करता जी हां वो सेकंड आप्षन को चुनता है वो अपने पर काड़ता है अपनी चौच तोडता है और फिर इस तकलीफ के अ Melissa से गु़रके अगले चालिस साल के लिए ह अपने आपको जिन्दगी और फिजाओं में गुमने फिरने और अपने आपको बादशा कहलाने का वो सही हकदा ठाहरता है तो दोस्तो इसमें Robert Green यह कहता है कि recreate yourself कभी भी अपने आपको यह मत समझो कि आप बड़े perfect हो क्योंकि कहा जाता है satisfaction is the death of knowledge जो ही आपने अपने आपको मुकमल जानना शुरू कर दिया उसी वक्त आपकी बरबादी उसी वक्त आपके जो तो नजली है उसका जो आगाज शुरू हो जाएगा जी दोस्तो रूल नबर 26 में Robert Green क्या कहता है always keep your hands clean always keep your hands clean हमेशा अपने हाथ साफ रखें जी दोस्तो ये भी बड़ा अजीबो गरीप और tricky किसम का एक रूल है जैसा कि मैंने इंट्रो में पहले ही आपको कहा दिया था कि इन जो 48 rules of power है इनका अखलाकिया से कोई तालक नहीं इनका सिर्फ एक चीज़ से तालक है कि आपकी ताकित इस तरह बड़े अगर लोगों का कोई मुफाद है लोगों की इखलाकिया या लोगों की जिन्दियां दाव पे लगती है तो लोग जाएं बाड़ में आपका जो पावर है आपका जो इकदार है उसे तूल मिलना चाहिए और आलवेज कीप यूर हैंड्स क्लीन अपने हाथ साफ रखिये और अपने हाथों को गंदा मत होने दीजिए इसका एक और भी मतलब दोस्तों हम ये ले सकते हैं कि जो लोग दूसरों के दिरे काम करते हैं या बैक फूट पे जाके काम करते हैं लोगों को आगे फ्रंट प के जो ख़डाडी मौजूद नहीं है जी हां आपको अशारा समय तो आ गया होगा पाकिस्तान में जितने भी जो बड़े-बड़े क्रप्ट लोग हैं इन्होंने कभी भी जो क्रप्ट और नबर टू ट्राजेक्शन ये कभी भी अपने डारेक्ट अपने हाथ से नहीं करते बलके इन्होंने थर्ड मैन या किसी और बंदे को आगे लगाया हूँ हुआ होता है तो दोस्तों ये था लिटरल मीनिंग ऑल्वेज कीप यूर हैंड्स क्लीन अब चलते हैं रूल नबर 27 के तरफ रूल नबर 27 में रॉबर्ट गरीन कहता है प्ले ऑन पीपल्द नीड टू क्रियेट टू एक कल्ट लाइक फॉलिव दबरा सुनिए प्ले ऑन पीपल्द नीड टू बलीव तू क्रियेट एक कल्ट लाइक फॉलिविंग जी दोस्तों रोबर्ट ग्रीन इसमें कहता है कि अपने आपको इतना ताकतवार और इस कदर मुकंमल जाहिर करो कि लोगों के जहनों में आप ऐसे समा जाओ जैसे आप एक देवता हो आप में गल्ती की कोई गुंजाइश है ही नहीं लोग आपको फॉलो करते हैं और लोग आपको ऐसे मानते हैं जैसे आप देवता हो और आप में कोई नक्स नहीं यह दोस्तों तभी हो सकता है जब आप किसी भी कानून किसी भी इखलाकियात और किसी भी rules and regulation को नहीं मानेगे आप सिर्फ एकी चीज़ को मानेगे और होगा कि how you can make your power more and more even at the cost of lives, liberties and happiness of the people at large जी दोस्तों ये था rule number 27 अब चलते हैं rule number 28 की तरफ जिसमें Robert Green कहता है कि always act with boldness, always act with boldness, जी दोस्तों ये बड़ा ही मददार और अच्छा एक principle है जिसमें वो कहता है कि हमेशा काम करो तो बहादरी के साथ करो जी दोस्तों आपने देख लिया कि जो लोग बहादर होते हैं सिर्फ अन्हीं की मदद करता है क्योंकि उन्हें अपनी जो अमल है उस पर पूरा पूरा यकीन होता है और उन्हें इस बात पर भी यकीन होता है कि अन्हें इसका धरूर सिला देगा क्योंकि महनत करना बंदे का काम है और महनत को मानना या ना मानना महनत को कामयाभी में बदलना या नाकामी में बदलना यह आप लोगों का काम नहीं है अल्लाद अल्लाद का काम है तो आपका काम सिर्फ यह है कि फुल कन्विक्शन और फुल डिवोशन के साथ एक काम को कीजिए और and leave the results to Allah Almighty the all seer, the all knower जी दोस्तों अगला rule है 29 इसमें रॉबर्ट ग्रीन कहता है plan all the way plan all the way to the end plan all the way to the end जी दोस्तों इसमें रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि जब भी आपको काम करने लगें तो आपको जो उसका अंजाम है वो आप जहन में रखिए जब भी आपको काम करें तो उसका जो अंजाम है वो आप जिहन में रखिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको काम शुरू कर दे तो आपको उसके अंजाम काई पता ना हो इसके एक्जामपल मैंसे देता हूँ कि जो दोस्त CSS PMS की ट्यारी करना शुरू कर देते हैं और दिन रात मेंद करके पेपरों में भी चले जाते हैं तो उन्हें पता होता है कि उन्हें कौन सी सीट मिलने जा रही है वो अगर ज्यादा मेंद करते हैं तो उन्हें कौन सी ग्रूप मिलने हैं अगर कम करते हैं तो कौन सी ग्रूप मिलने हैं और अगर अब अब आपके अपने मुलक अपने लोगों और अपने इद्धो गिर्द गिर्द नवा के जो हलात हैं उनको किस तरह नेगेटिविटी से दूर करके पॉजिटिविटी में बदल सकते हैं तो दोस्तों इंसान को हर वक्त अपने जो भी वो काम कर रहा है उसको अंजाम का बहुबी इल्म होना चाहिए जी दोस्तों आज का आखरी और तीसमा रूल है बाई रॉबर्ट ग्रीन की किताब का वो ये है इसमें रॉबर्ट ग्रीन केता है कि आपने जब भी काम्या भी हासिल कर लेनी है तो लोगों को ऐसे जाहर कीजिए जैसे आपने उसके लिए बहुत ही कम महिनत कीए जी दोस्तों जब भी आपको काम्या भी मिलती है तो इस तरह जाहर कीजिए कि आपने तो उसके लिए बहुत ही कम महिनत की है जी दोस्तों इसके एक्जामपल में इस तरह देता हूं कि आपने बेशमार जो क्लास फैलोज हैं जो जिन्दी में ऐसे लोग जो टॉप स्लॉट में आप अगर उनसे कभी पूछे ना कि आपने किस तरह ये टॉप स्लॉट और सोथ हैं यहा जो फस्ट पशेचनल हैं लिए कि हमने तो बिल्कुल काम नहीं किया हमने अगर काम किया तो बिलकुल मामूलीं सा किया है या लोग किसी भी किसी भी एक्जाज होते हैं तो शार्ट किंग उन्हों ने रातों को उठ उठ के जाग जाग के पड़ा होता है क्योंकि आलल है ऐसे लोगों हुई की मार्द करता है कूँए ल्ला हलस तो फो हल्प सेमसेल्स जी दोस्तों ये था आज का लेक्षर अमीद आपको यह पसंद रहा होगा अगर आपको ये जैद्चर मेरा शेयर कीजिए, क्या पता किसी की जिंदगी में कोई मुस्बत तब्दिली आ जाए, अपना और अपने दोस्तों का ख्यार रखिए, आप सब का बहुत शुक्रिया.